कि नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप खुद देख सकते हैं पौध अभी एक से डेड़ महिने क्या ही हुआ है और इतने छोटे पौधे में इतने सारे ब्रांचेत देख सकते हैं कि जड़ो को आप देख सकते हैं लगभग एक पौधे से 10 से 15 ब्रांचेस निकल कर आ रहे हैं कुछ इसी तरह से यदि आप भी अपने बैगन के पौधे का ग्रोथ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपन तक जरूर देखिए आज हम आपको एक ऐसा खाद या फटीलाइजर जैवी खाद बताएंगे जिसको डालने के बाद दोस्तों आपका भी ब्रांच बैगन के पौधे हैं वो इन ही तरिके से बहुत सारे ब्रांचेस देने शुरू कर देंगे बात करें दोस्तों तो ये सिर्फ एक ही पौधा है और नरसरी से लगा हुए इसे हमें एक से डेढ़ी महिना हुआ है ज्यादा समय नहीं हुआ है समय समय पर दोस्तों हम इनकी नुंदाई गोड़ाई करते रहते हैं और अभी आप इसका result देखी सकते हैं इनमें फूलने के लिए जो फूल होते हैं वो भी आ रहे हैं साथ में देख सकते हैं हमारे पास दो पौधे अभी दिखाई दे रहे हैं सभी पौधे दोस्तों इन ही तरीके से growth ले रहा है तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं यहां की जो मिट्टी है उनको भुरभुरा कर रहा हूं और वैसे तो यहां बड़ा बड़ा खरपतवार नहीं है चोटा चोटा खरपतवार है दोस्तों उसको भी मैं निकाल के बाहर फेक रहा हूं क्योंकि अभी जश्ट मैं आपको बताने वाला हूं तो आग हम थोड़ा सा हटके एक नए फटी लाइजर एक नए खात के विशाय में आपको जानकारी देते हैं जिसको डालने के बाद दोस्तों आप निस्चिंत हो जाएंगे कि आपका भी जो बैगान का पौधा है बहुत सारे फल देने शुरू कर देंगे तो यहाँ पर दोस्तों हमने दो फटी लेजर लिया है आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भूरे रंकी है यह दोस्तों सीफीड है जो की समूद्र के तलो के घासों से बनाया जाता है साथ में यह डाय अमोनिया फासपोर्ट है जो की सफेद रंका दिखाई दे रहा है तो इन दोनों चीजों के मिसरान का दोस्तों उपयोग करेंगे हमें दोस्तों इतना जादा इनका प्रयोग नहीं करना है सीर्फ सीर्फ हमें 10 से 15 ही दाने लेना है चुकि यह एक पौधे के लिए परियाप्त होता है तो 15 से 10 से 15 दाने आपको एक पौधे के लिए दोनों मे खाद होता है इसे किसी भी प्रकार करताशान से नहीं बना जाथा , साथ में डाय्यमूनिया फासफट आप देख सकते हैं दोनों को इक निची निष्ट्रीत मात्रा में दोनों को साथ में ले लेना उसके बाद आप चाहें तो इनमें पानी का प्रयोग अवश्य करिए चुकि यदि जमीन सुखी है दोस्तों तो पानी अवश्य डालिया यदि जमीन गिली है तो पानी के अवसेक्ता नहीं होती है वो धीरे-धीरे रीस के दोस्तों उनकी जड़ों में जाते रहता है यदि पानी नहीं है तो दोस्तों आप एक से डेल लिटर उपर से पानी अवसे दीजे ताकि जो हमारा फटीलाइजर हमने दिया है जो सी फिर दिया है वो अच्छी तरीके से मिट्टे में घूल के जो बाइगान के पाधें उनकी जड़ तक पहुँच जाए तो दोस्तों जो हमने फटीलाइजर डाला है उससे हमारा जो बाइगान के पाधें उनमें बहुत सारे अनेक नए नए ब्रांच आने लग जाएंगे कुछ इसी तरीके से इनकी पत्यां भी दोस्तों बहुत गहरी हरी हो जाएगी और इनमें भोजन बनने की जो प्रक्रिया है वो दोस्तों इनी फटीलाइजर से जो बाइगान है अब अपना भोजन बना कर अपना ब्रिध्धी करते रहेगा तो यह था दोस्तों एक छोटी सी इनफर्मेसन आपको कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताइएगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करिए तो मिलते हैं दोस्तों किसी और नए वीडियो में नए जानकारी के साथ आपके कोई भी सवाल क्योरी हो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल इंका उनको हिट जरूर करिए आपको हमारे चैनल के माध्याम से इसी तरह के वीडियो मिलते रहें